कांग्रेस की लोकप्रियता और जनाधार से घबराई मोदी सरकार ने कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को झूठे आरोप लगाकर प्रवर्तन निदेशालय सहित केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर परेशान किए जाने के साथ ही मोदी सरकार की तानाशाही रवैया के खिलाफ धरना प्रदर्शन कर राष्ट्रपति के नाम सौंपा ज्ञापन।
जिला कांग्रेस कमेटी दुर्ग शहर द्वारा शुक्रवार को दुर्ग के बीएसएनएल कार्यालय के सामने मोदी सरकार की तानाशाही रवैये के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया गया। कांग्रेस प्रवक्ता देवेश मिश्रा ने बताया कि कांग्रेस की लोकप्रियता और जनाधार से घबराई मोदी सरकार कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को झूठे आरोप लगाकर प्रवर्तन निदेशालय सहित केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर परेशान कर रही है, जिसके कारण कांग्रेसजन उद्वेलित हैं, इसलिए ये प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी कड़ी में धरने पर पहुँचे विधायक अरुण वोरा ने कहा वोरा ने कहा कि मुद्दा विहीन भाजपा को विधानसभा व लोकसभा चुनाव में अपनी पराजय का आभास हो चुका है। राहुल गांधी की लोकप्रियता से भाजपा व मोदी सरकार घबराई हुई है। अरुण वोरा ने यह भी कहा कि ऐसा कोई कार्य केंद्र की भाजपा सरकार ने नहीं किया जिसका सीधा लाभ आम आदमी को पहुँचा हो। इसके विपरीत केंद्र की भाजपा सरकार के कार्यकाल में जनता महँगाई, बेरोजगारी और जन सुविधाओं के अभाव में त्रस्त है। मोदी सरकार प्रायोजित ईडी, सीबीआई के द्वारा अनावश्यक दबाव से हम डरने वाले नहीं हैं, हम इनका डटकर मुकाबला करेंगे। गौरतलब है कि केंद्र की मोदी सरकार के तानाशाही रवैये के विरोध में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन के अंत में देश के राष्ट्रपति के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया, जिसे तहसीलदार दुर्ग ने धरना स्थल पर ही पहुंचकर प्राप्त किया। वहीं धरना प्रदर्शन को अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग उपाध्यक्ष आर्यन वर्मा, महापौर धीरज बाकलीवाल, सभापति राजेश यादव सहित बड़ी संख्या में यहाँ लोग पहुँचे रहे। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।